अगर आप भी कोई ऐसे जन हैं जो बहुत ही लंबे टाइम से कंफ्यूज चल रहे हैं कि हमें कौन सा शैम्पू का इस्तेमाल करना है बालों में, कौन से का नहीं, और अभी तो वैसे भी मौसम चेंज हो गया है, बरसात का मौसम स्टार्ट हो गया है, तो कंफ्यूजन और भी ज़्यादा बढ़ना है उन लोगों को जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेयर फॉल है। जिन लोगों को हेयर फॉल जैसी समस्या नहीं है वो तो बिंदास रहेंगे, उनको कोई टेंशन नहीं होगी। लेकिन जिन लोगों को पहले से हेयर फॉल है, बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज है, बहुत ही ज़्यादा फ्रिजी हेयर है, बहुत ही ज़्यादा रफ हेयर है और हेयर फॉल बहुत ही ज़्यादा है, उन लोगों की ये टेंशन वैसे भी और ज़्यादा बढ़ रही होगी कि कोई ऐसी चीज़ हमें मिल जाए, कोई ऐसा बेस हमें मिल जाए हमारी स्कैल्प के लिए, हमारे रूट के लिए, जो हमारे बालों को कंट्रोल कर सके, हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल कर सके, हमारे बालों की रूट्स को क्योर कर सके। और सबसे बड़ी बात कि शैम्पू कौन सा ब्रांड इस्तेमाल करें, लोकल शैम्पू इस्तेमाल करें या फिर क्या हम अपने बालों में अप्लाई करें। तो अगर आप लोगों के भी ये सभी डाउट्स हैं तो आज की इस वीडियो से आप कुछ ना कुछ सीख के ही जाएंगे, इसीलिए वीडियो को पूरा देखना है। देखिए, अगर आप लोगों को हेयर फॉल नहीं है, आप लोगों के बाल पूरे तरीके से मजबूत हैं और उस कंडीशन में आप शैम्पू का चयन करने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन से शैम्पू का हम चयन करें, तो आप कोई सा भी शैम्पू उठा लीजिए। ब्रांड की बात नहीं कर रही हूँ क्योंकि सभी तरीके की ऑडियंस है जो बहुत सस्ती चीज़ें भी यूज़ करती है और जो बहुत ही ज़्यादा महंगी यूज़ करती है। तो नॉर्मल शैम्पू की मैं आप लोगों के साथ बात कर रही हूँ, जैसे कि सनसिल्क हो गया, चिक हो गया, डव हो गया, क्लिनिक प्लस हो गया, वाटिका हो गया, केश किंग हो गया, ये सभी नॉर्मल शैम्पू हैं जो आसानी से शॉप पे मिल जाएंगे किसी पे भी और आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप लोगों को हेयर फॉल जैसी समस्या नहीं है तो। अगर आप लोगों को हेयर फॉल नहीं है तो कोई सा भी शैम्पू किसी भी टाइम इस्तेमाल करिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैंने पीछे वीडियो में आप लोगों को दिखाया हुआ भी है कि मैंने दो दो तरीके के शैम्पू को मिक्स करके भी अपने बालों में अप्लाई किया हुआ है। लेकिन अगर आपको हेयर फॉल है तो आपको एक छोटी सी चीज समझने की आवश्यकता है। अगर आप लोगों को हेयर फॉल है तो उस कंडीशन में आपको अपने बालों को ज्यादा से ज्यादा पोषण देने की आवश्यकता है, ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स देने की आवश्यकता है। अब बात करें प्रोटीन्स और विटामिन्स की या फिर मिनरल और पोषण की, कैसे दे सकते हैं, तो अगर आप हफ्ते में दो बार हेयर वॉश कर रहे हैं तो दो बार आपको नेचुरल चीजों से वॉश करना है। दो बार आप नेचुरल रेमेडी का इस्तेमाल करिए और हफ्ते में एक बार किसी भी शैम्पू का इस्तेमाल कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चाहे सनसिल्क ले सकते हैं, चिक ले सकते हैं, वाटिका ले सकते हैं, कोई और आप इस्तेमाल कर रहे हैं आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं शैम्पू साल, दो साल, चार साल से अगर एक ही शैम्पू को आपने फिक्स कर रखा है तो आप उसे चेंज कर दीजिए, आप कोई नया शैम्पू का इस्तेमाल कर लीजिए। जब हम एक ही चीज को कंटिन्यू रखेंगे तो उस चीज की हमारे स्कैल्प को हैबिट हो जाती है। इसीलिए माहौल के अकॉर्डिंग चीजों को हमें चेंज करना चाहिए, तभी हमें अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। जब आप लोगों को लगे कि बालों में थोड़ा सुधार आने लगा है, बालों में पोषण होने लगा है, बालों की रूट्स थोड़ी बहुत मजबूत होने लगी है, तो उस सिचुएशन में अगर आप फिर से चाहें तो हफ्ते में दो बार ही शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो शैम्पू चॉइस में आप लोगों की हो, वाटिका हो, केश किंग हो, डव हो, चिक हो, सनसिल्क हो, क्लिनिक प्लस हो, कोई भी शैम्पू चलेगा। लेकिन इतने हेयर फॉल है, पोषण ज़्यादा देना है, नेचुरल रेमेडीज को ज़्यादा अप्लाई करना है और शैम्पू को कुछ टाइम के लिए अवॉइड करना है। सिर्फ हफ्ते में एक बार शैम्पू करना है। ऑयलिंग की बात करें तो ऑयलिंग भी आप अपने बालों में कंटिन्यू रख सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को आप लोग कैसे सीखेंगे, तो मैंने बहुत ही सारी ऐसी वीडियो बनाई हुई है जो हेयर फॉल से रिलेटेड है, आप उन्हें अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं और उनका रिजल्ट अपने बालों में ले सकते हैं। जो भी रेमेडी आपको अवेलेबल हो टाइम पे या जो रेमेडी आप लोगों को अच्छी लगे, आप टाइम पे उस वाली रेमेडी का इस्तेमाल अपने बालों में कर सकते हैं। अगर आपका मन नहीं मान रहा है, आपको डेली हेयर वॉश करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। बहुत सारे वीडियोस ऐसी बनाई हुई हैं पोषण को लेके, नेचुरल चीज़ों को लेके, कि अगर आप उन नेचुरल रेमेडी को बालों में लगा के अपने बालों को सादे पानी से वॉश करेंगे तो आपको उनके बेहतर परिणाम मिलेंगे, आपके बालों को पोषण मिलेगा और आपके बालों की जड़ें क्योर होने स्टार्ट हो जाएंगी। जब क्योर होने स्टार्ट हो जाएंगी तो उस कंडीशन में आप कोई भी shampoo, सिंगल शैम्पू यूज कर सकते हैं या फिर कोई दो शैम्पू भी अगर आप मिक्स करके इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपका अभी भी डाउट है कुछ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। आपको होममेड शैम्पू की मैं विधि नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, जो मैं अपने बालों में बीच बीच में इस्तेमाल करती रहती हूँ। आप उस शैम्पू को भी बना के रख सकते हैं और आप उससे अपने बालों को अगर फिर हफ्ते में दो बार चाहेंगे तो दो बार भी वॉश कर सकते हैं। लेकिन ध्यान आप लोगों को बस इतना ही रखना है, जब तक जड़ें कमजोर हैं शैम्पू को थोड़ा साइड रखें, नेचुरल चीजों पे ज्यादा फोकस करें। जब बाल क्योर होने स्टार्ट हो जाएं तब आप शैम्पू को उठाइए, अपने बालों को वॉश करिए। लेकिन अगर पहले से बाल स्ट्रांग है, जो भी शैम्पू आपका मन कर रहा है वो ब्रांड आप इस्तेमाल करिए, कोई भी परेशानी आप लोगों को नहीं होगी। जब तक बाल कमजोर हैं शैम्पू आठ दिन में एक बार करिए। नेचुरल रेमेडी चाहें तो डेली आप करके और सादे पानी से वॉश कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार यूज करना चाहें दो बार यूज कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ बहुत ज्यादा सरल लैंग्वेज में आप लोगों को समझाने की कोशिश की है, आप लोगों को समझ में आया होगा। इस वीडियो को मैं रखूंगी इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।